इस वीडियो को आगे देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाए और पास में दिया गया गंटा अवश्य दबाए ताकि हमारे सभी नौटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए नसकार दोस्तों रिजका रिजका एक ऐसा आहर है जिसे हम पशों को या फिर घोड़े को खिलाते हैं हम लोग ऐसा मानते हैं कि रिजका मनुशे के लिए नहीं है मनुशे को रिजका नहीं खाना चाहिए वास्तों में ऐसा बिल्गुल नहीं है दोस्तों रिचका हमारे शरीर की चर्वी को जड़ मुल से पेगला देने की ताकत रखता है जीन लोगों को संधीवा यानी आर्थराइटिस की तकलिफे उसे भी वह ठीक कर देता है रिचके को अर्बी भाषा में अल्फ फल्फा कहते हैं इसका मतलब है सभी आहार का ये बाप है थाइरोट की विवारी जिसको है उन लोगों को इसका सेवन अदवुत परिणाम देता है रिचके में वीटामिन यू होता है वह बहुत मुश्किल से प्राप्त होता है अलसर में भी यह बहुत ही फाइदेमंद है इसमें मौझुद वीटामिन B6 स्कीन के लिए बहुत जरूरी है और यह प्रोटीन और फेट मेटाबोलिजम को दुरस्त रखता है वीटामिन के जो लिवर के फंक्शन के लिए बहुत ही जरूरी है लिवर को ठीक रखता है वह रिचके से ही हमको मिलता है वीटामिन के लंबी आयू के लिए भी बहुत जरूरी है उसके अलवा अलर्जी, अस्थमा, कीडिनी, प्रोस्टेट, बैड कॉलेस्ट्रोल, थाइरोईड और मरदाना ताकत के लिए भी रिचका अधी आवश्यक है दस्तों एक बात तो बिल्कुल सही है कि हमें अपने वैदिक शास्त्रों पर कभी बरुसा होता नहीं है इसलिए हम जब पश्चेमी देशों के वैग्णानिक उस पर मोहर लगाते हैं तब ही हम उस पर विश्वास करना शुरू करते हैं रिचके के बारे में भी कुछ ऐसा ही है आप अगर रिचके के बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं तो आप गूगल पर जाकर अलफा अलफा बेनिफिट्स वर्ड टाइप करोगे तो उसके फाइदे पर लाखों पेजिस खुल जाएंगे हमारी रोज के आहार में संतुलन बिल्कुल नहीं रहता है हम लोग चाहे जितना भी खाले फिर भी हम पुरा आहार नहीं ले सकते हैं इनसे बिमारिया हमारे शरीड में प्रविश करती है रिचके से इतने सारे फाइदे हैं दोस्तों तो फिर रिचका खाया कैसे जाए उसके बारे में भी हम जानते हैं तो रिचका आप अगर खाना चाहते हैं तो फूड सप्लेमेंट की तरह इसका उप्योग कर सकते हो अमलिका में हर एक बड़े शौप में रिचके का पाउडर सुपर ग्रीन फूड के नाम से बेखता है भारत में भी कुछ बड़े श्टोर पर रिचके का पाउडर मिलता है लेकिन यह पाउडर हम गर पर भी बना सकते हैं गर पर यह पाउडर कैसे बनाते आई जानते हैं। रिचके की एक बड़ी या छोटी पुडिया आपको बाजार से ले आनी है। वो आपको बाजार में आसानी से मिल जाएगी। उसके साथ पत्ते छोटी छोटी डालिया। मुल वगेरे हो तो उससे आप यूँ ही रहने दे उसे निकाले नहीं। पानी से पुडिया अच्छी तरह से दोले ताकि पुडिया के साथ दूल मिटी या अन्य अशुद्यों से वो साफ हो जाए। उसके बाद रिचके को दोपना हो ऐसी जगा पर छाओं में आपको थोड़े दिन सुखाना है। जब सुख जाए तब रि सप्लिमेट की तरह यूज कर सकते हो इसका प्रमान इस प्रकार है कोई भी पुख्त व्यक्ति सुबह नाश्ता करने के बाद और दो पहर को खाना खाने के बाद एक से देठ चमच आराम से खा सकते हैं और खाने के बाद आपको पानी पी लेना है। तो दोस्तों रिचके के फाइदे और रिचका कैसे खाया जाए यह जानने के बाद आप रिचके का प्रयोग आज से ही शुरू कर सकते हो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा यह हमें कमेंट वक्स में एक कमेंट डालके ज़रूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिया बैल का आइकोन आप सरु से दबाए ताकि हमारे सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए